Hey guys, this is Artak and you are watching ModX Tech स्वागास दोस्तों आप सभी का एक और नई वीडियो के अंदर और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे CPU और GPU के combos के बारे में जी हाँ, मैं आप लोगो कुछ processor और graphics card के combos इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो suggest करने वालों जो कि low to kind of medium budget तक आप लोग के आज आते हैं तो चलिए उस तो फटाफट से इस वीडियो का अब हम शुरू करते हैं So guys, यहर मेरे चैनल के उपर ऐसे ही PC related content के बारे में ही बात कर जाती है तो अगर आप लोग अब इंटरेस्ट है ऐसे ही PC related content के अंदर तो definitely करो और हमारे चैनल को subscribe साथ ही मैं तब उस bell icon को भी ताकि है future में जो भी नवीडियो डालूगा मिल जाएगी आप लोगको उसके instant notification तो अब हम बढ़ते वीडियो में आगे और बात करते हैं हमारे main topic के बारे में लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को बता देता हो हमारे जो like target है इस वीडियो का वो है यार 400 likes का तो 400 like फटाफट से वीडियो के पर यार पूरे करवा दो अब हम बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे सबसे पहले combo के बारे में तो सबसे पहले में बात करते हैं यार Core i3-9100F और RX 580 4GB के combo के बारे में देखो यार Core i3-9100F आप सभी को पता है इस समय यार AMD के पास कोई भी जवाब नहीं है इस CPU के मुकाबले में तो इसलिए भाई अगर 5 से लेके 6000 रुपे के आसपास का आपका budget है और आपको एक अच्छा सा processor buy करना है यार gaming करने के लिए तो ये processor यार आपको लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया हो सकता है क्योंकि इस processor के अंदर हमें मिल जाते है 4 core 4 thread और इसकी जो IP से है वो काफी जादा है और अच्छी है तो आपको games के अंदर काफी अच्छ है ये frame rate आप लोगो निकाल के देता है अब 4 core 4 thread मिलते हैं तो भाई आप 5 से लेके 6000 रुपे ही खर्च कर रहे हो तो इससे जादा आप कुछ expect भी नहीं कर सकते हैं कि आपको इस budget के उपए रहे है 6 core मिलेंगे तो कम पे कर रहे हैं तो कम चीज मिलेगी और ये एक तरह से बहुत अच्छा CPU अगर आपको gaming करनी है तो और बात करें हम graphics card के बारे में जो कि मैंना को बता है RX 580 का 4GB वाला variant ये graphics card इस समय Amazon के उपर 11600 रुपे गा यार sell हो रहा है अब देखो भाई ये कब तक sell होगा वो मेरे को नहीं पता है बट still ये जो deal है ये बहुत अच्छी deal है क्योंकि यार 11600 के उपर आपको बहुत अच्छी value समय offer कर रहा है और Amazon के उपर sell हो रहा है तो भाई website भी बहुत अच्छी है आप वहाँ से जाके इनको order यार कर सकते हो और जितने भी combo से इस वीडियो के अधर मैं आप लोगो suggest करूँ ना CPU और GPU के सभी की links मिल जाएगी आप लोगो description के अंदर Amazon की link होगी जा कि आराम से आप buy यार कर सकते हो अगर मैं बात करूँ कि यार यह gaming कैसी करवाएगा तो यह आप लोगों करवा देगा यार 1080p medium high to ultra settings depend करेगा कि आप game कौन से चला रहे बहुत हैवी game चला रहे तो medium पे भी जाना पड़ सकता है नहीं तो आप high to ultra settings के उपर जातर यार game आप खेल लोगे अचीव करते हैं 60fps तो आपके 60fps की gaming यार अराम से इस combo के साथ हो जाएगी और बात करूँ मैं दूसरे combo के बारे में तो वो है core i3-9100F सेम भही वाला CPU लेकिन आपको इसके साथ graphics कार लेना है GTX 1650 Super अब यह जो combo है अगर आपको RX 580 4G वाला variant अगर मान लो unavailable है हो सकता है मेरे को जहां तक मेरे को पक्का पता है यह कुछ टाइम बद पका out of stock हो जाएगा क्योंकि भाई यह जिस price point के उपर sell हो रहा है यह बहुत जल्दी बिग जाएगा और मेरे साब से यह या तो इसकी price उपर नीचे हो जाएगी या फिर यह हो सकता है नहीं मिल रहा हो अगर वो नहीं मिल रहा है तो आप 1650 Super के साथ जा सकते हो यह graphics card आप लोगो 13,500 से लेके 14,000 रुपीस के आसवास में देखने को मिल जाएगा gaming कैसी करवाएगा same RX 580 4GB वाली gaming आप लोगो यह करवा देगा दोनों में gaming लगबग same है ठीक है जो graphics आप लोगो मिलेंगे न जो आपको FPS निकल के आएगे जो games के अंदर वो लगबग same होंगे बिल्कुल 19,20 का फरकों का उपर नीचे का किसी game में थोड़े से ज़ादा FPS आपको RX 580 निकल के देगा किसी game के अंदर थोड़े से FPS आप लोगो GTX 1650 Super ज़ादा निकल के देगा तो यह combo यार काफी अच्छा लगा मेरे को बढ़ते आगे और बात करते हैं हमारे तीसरे combo के बारे में तो यह है भाई Ryzen 5 1600 और इसके साथ आप pair कर सकते हैं GTX 1650 Super अब यह चो combo मैंने आप लोग बता है इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में तो यह है भाई Ryzen 5 1600 चेक और 12 थ्रेड आप लोगो देखने को मिल जाते हैं अगर आपको भाई कोई भी काम करना है यह all-rounder प्रोसेर है अगर आपको editing करनी है आपकी यह वो भी करवा देगा अगर आपको 3D animation करना है वो भी करवा देगा अगर आपको streaming करनी है वो भी करवा देगा और अगर आपको gaming करनी है तो यह आपका वो भी यार करवा देगा तो overall जो यार जिस price point की उपर यह समय मिल रहे है लगो 8,500 रुपे के आसपास में मिल रहे है साड़े 8,000 रुपे के उपर आप लोगो 6 और 12 थेड़ वाला processor मिल रहे है बहुत कमाल की value यह समय offer कर रहा है और जो graphics card में इसके साथ आप लोगो pair करवा है न GTX 1650 Super same price में आप लोगो बता दिये 13,500 रुपे के 14,000 रुपे के आप लोगो मिल जाएगा यह graphics card यह combo आप लोगो आप लोगो अराम से आप इस combo को use करके आप streaming भी यार कर सकते हूँ तो काफी अच्छा combo यार मेरे को यह लग रहा था बढ़ते हैं हमारे अगले combo की तरफ जो कि हमारा combo number 4 यह है हमारा Ryzen 5 3500 और आप इसको pair कर सकते GTX 1650 Super के साथ अब यह जो graphics card और CPU का combo है ना यह इतना अच्छा combo है क्योंकि भाई इसके अंदर जो हमें processor मिलता है भले ही आप का होगे कि भाई Ryzen 5 1600 अच्छा होगा क्योंकि उसके अंदर हमें 6 को और 12 thread मिल रहे है इसके अंदर तो से 6 को और 6 thread है जो Ryzen 5 3500 है बट इसकी IPC improve करी गई है और यह क्योंकि 3rd generation का processor है तो IPC definitely improve करी गई है तो आपको जो frame rate निकल के आएंगे ना वो यह CPU और GPU के combo के अंदर आप लोगों को जादा निकल के आएंगे और अगर आप थोड़ी बहुत अगर video editing करना चाते हो तो 3500 आपको वो भी करवा देगा बट main priority अगर आपकी gaming है तो ही आप इस processor के साथ चले जाना और अगर आपको video editing के थोड़ी कम priority है तो आप इसके साथ यार अराम से जा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बहुत बढ़िया जार यह combo है फिर से बता रहो जितने भी combos मैं इस video के अंदर आप लोगो सजेस्ट कर रहा हो ना 1080p ultra settings के उपर gaming यार यह करवा सकता है और आप मतलब निश्चिंत हो जाओ कि आप 1080p high to ultra settings के यार gaming पक्का ही पक्का कर लोगे और अचीव कर लोगे आप fps 70-80 बहुत अराम से ठीक हर एक game के अदर आप लोगो अराम से बिल जाएंगे तो यह जो combo है यार यह काफी अच्छा है अगर आप यार gaming करना चाते हो तो और साती सत अगर आप streaming करना चाते हो तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप Ryzen 5 3500 अटाके Ryzen 5 2600 लगा लो तो यह जो combo बन जाएगा ना Ryzen 5 2600 का और जो 1660 Super का यह combo आप लोगो बहुत अराम से यार gaming भ करवा देगा तो I hope यह video आपको काफी जाद है अच्छी लगे होगी फिर से बतारो हर एक combo की link है description के अंदर जाके बाया आप लोग यार कर सकते हो तो मैं मिलूँगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर तब तक के लिए यार thanks for watching